हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, केम छो, welcome to the viral grammar show. अब रटना बंद और समझना शुरू। जी हां, आपने बिल्कुल स्क्रीन के ऊपर ठीक पढ़ा है, ठीक समझा है। 1008 कॉन्सेप्ट्स पढ़ाऊंगा जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस क्लास को, इस 10 मिनट के छोटे से वीडियो को आप लोग, कोई जो बेसिक बच्चा बिगिनिंग से पढ़ाई कर रहा है, जो बिल्कुल बेसिक से इंग्लिश सीखना चाहता है, वो भी देख सकता है, और जो एक्सपर्ट है, जो बिल्कुल एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहा है और उसके सर पे एग्जामिनेशन है, क्या-क्या कॉन्सेप्ट से एग्जामिनेशन में सवाल बनते हैं ग्रामर के, वो भी देख सकता है। मतलब बेटा टू इन वन आपको डबल बेनिफिट मिलने वाला है, डबल धमाका मिलने वाला है आज के इस शो का। रोज कम से कम 3 कॉन्सेप्ट्स कराऊंगा या इससे ज्यादा भी। जैसा आपको इस वीडियो को प्यार मिलेगा वैसे इसके ड्यूरेशन और नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट्स बढ़ता जाएगा। नहीं, ड्यूरेशन तो फिक्स रखेंगे, 10 मिनट से ही रखेंगे, 10 से 12, 10 से 12 मिनट के अंदर अंदर इसको हम लोग अच्छा पीक करने की कोशिश करेंगे और जो कॉन्सेप्ट्स वो बढ़ता जाएगा। ये सब आपके अब प्यार पर निर्भर करता है। तो बिना किसी देरी के चलिए आइए शुरू करते हैं। जो पहला आपको बेटा ये टेलीग्राम चैनल दिख गया होगा, इसके बारे में और जानकारियां आपको बाद में देंगे। पहला कॉन्सेप्ट जो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, using a double comparative. Sir ये डबल कंपैरेटिव क्या होता है? एडजेक्टिव पढ़ा है हम लोगों ने। एडजेक्टिव में जो डिग्रीज होती हैं, positive degree, comparative degree, superlative degree. नहीं समझ में आया? अरे strong, stronger, strongest, large, larger, largest, big, bigger, biggest, small, smaller और स्मॉलेस्ट, ये सब चीजें होती हैं। तो बेटा डबल कंपैरेटिव्स को अवॉइड करना है। सर ये डबल कंपैरेटिव्स क्या हो गया? बेटा हम लोग कभी नहीं बोलेंगे he is more stronger than John. कभी भी जब दो पर्सन के बीच में कंपैरिजन किया जा रहा होगा तो मोर स्ट्रॉन्गर का इस्तेमाल हरगिज नहीं करना है। फिर सर क्या बोलेंगे? He is stronger than John. जब भी हम लोगों को दो पर्सन के बीच में कंपेयर करना है तो हम लोग स्ट्रॉन्गर जैसे कंपैरेटिव डिग्री का इस्तेमाल करेंगे। और यहां पर टी एच ई एन वाला then नहीं, टी एच ए एन वाला then इस्तेमाल किया जाता है, जो एडवर्ब होता है बेटा, एडवर्बियल डिग्री है ये, है ना। चलिए आगे देखते हैं कि ये डबल कंपैरेटिव्स और डबल सुपरलेटिव्स कहां कहां पर आपको अवॉइड करनी है। जैसे आप for example, she was the most prettiest girl in the class, अगर आप ऐसे सेंटेंसेस बोलोगे तो बेटा the most का प्रिटीएस्ट के साथ, अभी तो हम लोगों ने पढ़ा कि डबल कंपैरेटिव नहीं हो सकता, मतलब the more stronger, more faster, more larger, more smaller, ये सब चीजें कभी नहीं बोल सकते हम लोग। और साथ साथ में सुपरलेटिव the most का भी इस्तेमाल हम लोग प्रिटीएस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट, फास्टेस्ट के साथ हरगिज नहीं कर सकते। फिर सर क्या बोलेंगे? सिंपल बोलोगे she was the prettiest. The article superlative के सामने तो इस्तेमाल किया ही जाता है। जब भी, भी दो पर्सन के बीच में इस्तेमाल किया जाएगा हम लोग डबल कंपैरेटिव्स और डबल सुपरलेटिव्स को ज्यादा से ज्यादा अवॉइड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अब कंपैरेटिव में he is more taller than Fred, दो पर्सन के बीच में कंपेयर किया जा रहा तो बेटा कभी भी मोर टॉलर को हम लोग नहीं बोलेंगे। ऑन the other hand इसको कैसे बोलने वाले हैं?
Harry is taller than Fred, this would be the right sentence. Sir ये तो बच्चों बच्चों को भी आता था, हमें क्या नया सीखने को मिला? ये तो रह गया बिगनिंग वाले बच्चों के लिए जो बिगिनर्स हैं, जो सीखना चाहते हैं। अब आपके लिए क्या कॉन्सेप्ट है, अब ध्यान से समझेंगे कि अब मैं अगर बोलूं he was taller than handsome, अब ये बेटा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हाँ जी ये गलत हो जाएगा सर, ऐसा कैसे हो गया? अभी तो बोल रहे थे सर कि टॉलर हो सकता है, प्रिटियर हो सकता है, स्ट्रॉन्गर हो सकता है, अब ये गलत हो गया। हाँ जी, क्योंकि मैंने अभी क्या बताया, जब दो पर्सन के बीच में कंपेयर करना होगा तब आप comparative degree taller, stronger, faster, इन सब चीजों का इस्तेमाल कर पाइएगा। लेकिन बेटा जब दो एडजेक्टिव में कंपैरिजन करना होगा, मतलब एक पर्सन है लेकिन उसके दो गुणों की बात की जा रही है, दो गुणों में कंपैरिजन चल रहा है, दो एडजेक्टिव्स में कंपैरिजन चल रहा है, तब हम लोग मोर का इस्तेमाल करेंगे, टॉलर का नहीं। हाँ जी, अभी भी मोर टॉलर तो नहीं होगा, अभी भी मैं बोल रहा हूं मोर टॉल बोलेंगे, मोर टॉलर अभी भी नहीं बोलेंगे। जैसे यहां पर मैं अवॉइड कर रहा था, मोर टॉलर नहीं होगा, मोर स्ट्रॉन्गर नहीं होगा, ये तो कभी नहीं होगा, किसी भी सिचुएशन में नहीं होगा। फिर क्या होगा, स्ट्रॉन्गर होगा, कब होगा, जब दो पर्सन में करेंगे, और मोर स्ट्रांग होगा, कब होगा, मोर टॉल होगा, कब होगा, जब हम लोग एक पर्सन के दो क्वालिटीज के बीच में कंपैरिजन कर रहे होंगे। Hope I am making you understand the point. He was more tall than handsome. Priyanka is fatter than beautiful, बताओ कभी हो सकता है क्या? वो कभी फैटर देन ब्यूटीफुल नहीं हो सकती। कंपैरेटिव डिग्री का इस्तेमाल दो एडजेक्टिव के बीच में जब कंपेयर किया जाएगा तो Priyanka is more fat than beautiful होगा। अब बताइए जल्दी से, this pen is redder than white, ये सेंटेंस सही लिखा है क्या? सर बिल्कुल नहीं, रेडर देन व्हाइट नहीं हो सकता। फिर क्या होगा, this pen is more red than white. I hope this point which I try to make is understandable to you all. Your cow is more humbler, ये सब आप पढ़ लीजिएगा। आई होप मैंने अपना स्टेटमेंट रख दिया। अब सर दो कॉन्सेप्ट पढ़े, इससे और हाई लेवल क्या हो सकता है, आपको एकदम सुपर हाई लेवल कॉन्सेप्ट बताता हूं। आप लोगों ने ऐसे सारे वर्ड्स तो पढ़े ही होंगे, यूनिक, आइडियल, परफेक्ट। हाँ जी, जो बोलते हो ना आप लोग का बहुत आदर, sir this is the most unique thing which I ever saw. Sir आपकी class the you are you have taught the most perfect class sir. कभी नहीं, ना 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 मुन्ना, कभी नहीं। हम लोग कभी भी ये सब बेटा अपने आप में ये वर्ड्स कंप्लीट हैं, इनके साथ हम लोग कभी भी कंपैरेटिव डिग्री का इस्तेमाल और सुपरलेटिव डिग्री का इस्तेमाल हरगिज नहीं कर सकते। मतलब क्या कि ये जो वर्ड्स हैं जो आपके एग्जामिनेशन में बार बार पूछे गए हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने दुनिया में जब भी आया है मैंने यहां पर नोट डाउन कर दिया आपके लिए, आप भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे unique, ideal, perfect, universal, extreme, complete, entire, chief, square और राउंड। बेटा मोर कंप्लीट जैसा कुछ नहीं होता, मोस्ट राउंड जैसा, राउंड तो ऑलरेडी है ना, और कितना राउंड होगा। तो इसके साथ हम लोग कभी भी द कंपैरेटिव डिग्री और, uh, सुपरलेटिव डिग्री का इस्तेमाल नहीं करेंगे। For example This is the most unique feature कभी नहीं बोलोगे आप, मोस्ट को हटा दोगे, क्या बोलोगे? This is the unique feature of this tree. समझ में आया ना? द यूनिक का इस्तेमाल करेंगे, द परफेक्ट, द कंप्लीट, लेकिन द मोस्ट या द मोर कभी भी इनके साथ इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये वर्ड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा सवाल बनते हैं इन सारे वर्ड्स के ऊपर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए अब हम लोग अगले पार्ट पे आते हैं कि रॉन्ग यूजेस ऑफ प्रीपोजिशन क्या होता है। अगले पार्ट के लिए तैयार हैं आप? They are investigating into the matter. जी हां, ऐसा कभी नहीं बोलना है। सर ऐसा क्यों नहीं बोलना है? They are investigating into the matter, they are investigating the matter होता है। मतलब ये इन्वेस्टिगेटिंग द मैटर इसलिए हो गया क्योंकि ये एक ट्रांजिटिव वर्ब है। सर ये ट्रांजिटिव वर्ब क्या होता है? चलिए आइए देखते हैं, समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने दो सेंटेंस लिखा आपके स्क्रीन के ऊपर, आई बाय अ बैग पहला सेंटेंस, दूसरा sentence I sleep on sofa. So far आप देख पा रहे होगे दोनों में सब्जेक्ट वेरी मच सेम है, बट यहां पर जो बाय शब्द है, जो वर्ब है, इसके बाद एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आया है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो पूछा गया है, अब अगर यहां पर मैं आपको पूछूं कि यहां पर ए हटा करके बेटा ऑन लगा दो या एट लगा दो या कोई भी प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करो, तो I buy on a bag कभी होगा क्या? I buy at a bag कभी होगा क्या? नो सर, ये कैसे बातें कर रहे हो? कभी भी हम लोग इनके बाद प्रीपोजिशन का इस्तेमाल हरगिज नहीं कर सकते। मतलब बाय एक ऐसा वर्ब है जो एक ट्रांजिटिव वर्ब है जिसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल होगा। तो इससे हम क्या ये प्रूफ कर सकते हैं कि ट्रांजिटिव वर्ब के बाद कभी भी प्रीपोजिशन नहीं आता, हरगिज नहीं आता। ऑन द अदर हैंड, अब जैसा स्लीप वर्ब हो गया, ये वर्ब के बाद आप अगर प्रीपोजिशन को हटा दोगे, आई स्लीप सोफा, ये कभी खाने वाली चीज तो है नहीं कि सोफा को आपने खा लिया, आई ईट सोफा। तो बेटा ये वर्ब जो है ये एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, मतलब ऐसा वर्ब जो कभी भी बिना विदाउट प्रीपोजिशन इस्तेमाल ही नहीं किया जा सकता। हमेशा आप बोलोगे आई स्लीप ऑन सोफा, है ना। इस प्रीपोजिशन के बाद जो ऑब्जेक्ट आएगा ये बेटा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा आपका। समझ में आ गया? और इससे ये प्रूफ होता है कि जो आपके इंट्रांजिटिव वर्ब हैं उनके बाद प्रीपोजिशन का आना फिक्स है, लगभग तय है, 199.999% चांस आएगा ही आएगा इंट्रांजिटिव वर्ब के बाद आपका प्रीपोजिशन। तो स्लीप जैसे वर्ब क्या हो जाते हैं? इंट्रांजिटिव वर्ब हो जाते हैं। बाय जैसे वर्ब कैसे वर्ब हो जाते हैं? ट्रांजिटिव वर्ब हो जाते हैं। I hope I made you understand my point. चलिए अब ये दुनिया में जितने भी बार एग्जामिनेशन में आपसे ट्रांजिटिव वर्ब पूछा गया है उन सभी का लिस्ट लेकर आया हूं। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, और ये पीडीएफ को मैं टेलीग्राम चैनल पर भी प्रोवाइड कर दूंगा। So without further wasting time let's continue. ये जितने भी वर्ड हो गए प्राइड, एंजॉय, एब्सेंट, इनके बाद बेटा ऑलवेज ट्रांजिटिव है, कभी भी प्रीपोजिशन का इस्तेमाल हरगिज नहीं करने वाले हैं इनके बाद। ठीक है, चलिए सबसे most important common errors students क्या कर जाते हैं कि जब टैकल के साथ विद लगाना, sir I am handling the situation, I am tackling with the situation, I am tackling with the problem, कभी नहीं बेटा, you deal with the problem. Yes, deal के साथ विद प्रिपोजिशन लगा लो, लेकिन टैकल के साथ विद प्रिपोजिशन कभी नहीं लगेगा। इससे क्या साबित होता है आप खुद बताओ, जब इस वर्ब के बाद अगर प्रिपोजिशन आ गया तो ये कैसा वर्ब है, इंट्रांजिटिव वर्ब है, क्योंकि इसके बाद आराम से प्रीपोजिशन आ जाता है। We always say we deal with the situation, है ना, we all deal with the situation, we wait for the bus, लेकिन अवेट के बाद कभी भी प्रीपोजिशन नहीं आएगा। मतलब tackle, await, investigate, comprise, continue, ये सारे के सारे आपके ट्रांजिटिव वर्ब हैं। और look into, yes you look into the matter but you never investigate into the matter, you just investigate the matter, क्योंकि इन्वेस्टिगेट के बाद कभी भी प्रीपोजिशन नहीं आएगा, लुक के बाद आ जाएगा। मतलब लुक कैसा वर्ब है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। चलिए कैरी ऑन होता है ना, कंटिन्यू, लेकिन कंटिन्यू ऑन कभी नहीं होता। कंसिस्ट ऑफ का मतलब कंप्राइज, लेकिन कंप्राइज ऑफ नहीं होता। यही जो आप लोग पढ़ते हो ना, रटते आए हो, सर कंप्राइज ऑफ नहीं होता, कंसिस्ट ऑफ होता है। रीजन क्या है? ये रीजन है, रटना नहीं ग्रामर को, समझना है। चलिए कंफ्लिक्ट विद हो जाएगा look for, you look for something that means you seek for, है ना। Come to that means you reach, right, you reach. अब सुपरफ्लुअस हमारे तीसरे अगले नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाते हैं, हमारा जो आज का कंक्लूडिंग टॉपिक होने वाला है। अब कुछ ऐसे सुपरफ्लुअस वर्ड्स होते हैं जिनके बाद बेटा जिसका इस्तेमाल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी और जनरल लाइफ में भी बड़ा रिडंडेंट सा हो जाता है, मोनोटोनस हो जाएगा और ये रॉन्ग यूजेस है। For example, she has return back to home, कभी भी ऐसा हमें इस्तेमाल नहीं करना है। She has return back कभी भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। फिर क्या बोलेंगे सर, ओनली रिटर्न। रिटर्न के साथ कभी भी बैक नहीं आएगा। जो आप बहुत ज्यादा इस्तेमाल कोशिश करते हुए देखे आपने, फाइनल कंक्लूजन कभी नहीं होता, फाइनल कंक्लूजन कभी नहीं होगा बेटा। आप हमेशा कंक्लूजन बोलोगे, फाइनल तो अपने आप उसके अंदर समाहित हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप लोगों ने ये सुना होगा, अब आप लोग तो अवॉइड भी करना सीख गए, ब्लंडर मिस्टेक, राइट गाइस, ये ब्लंडर मिस्टेक आप लोग बोलते हो और ये सबसे घटिया है क्योंकि ये सुपरफ्लुअस है। ब्लंडर में अपने आप मिस्टेक इन्वॉल्व हो जाता है। ब्लंडर का मतलब ही होता है बहुत बड़ा मिस्टेक, तो ब्लंडर मिस्टेक बोलना तो हो गया ब्लंडर मिस्टेक मिस्टेक, समझ में आया ना। इसीलिए मिस्टेक को अवॉइड करते हैं, सुपरफ्लुअस हो जाता है, क्योंकि ब्लंडर का ऑटोमेटिकली मतलब बहुत बड़ा मिस्टेक होता है। ये मिस्टेक वर्ड इसके अंदर ऑलरेडी समा चुका है। तो जैसे कजन सिस्टर, आप लोगों के नाउन में भी ये टॉपिक आता है ना, कितने बच्चों ने पढ़ा हुआ है, जैसे कजन सिस्टर कजन ब्रदर नहीं होता, कजन बोल दिया भाई बहन अपने आप सेंस बन जाता है। और ऐसे ही सारे वर्ड्स मैंने आपके सामने ला रखा हूं। अप्रोच नियर नहीं बोलेंगे, अप्रोच बोलेंगे, रिपीट अगेन नहीं बोलेंगे, बस रिपीट बोलेंगे, सफिशिएंट इनफ सिर्फ सफिशिएंट, है ना। तो ये सारे वर्ड्स आप लोग जरूर याद रखिएगा। उम्मीद करता हूं आपको आज की ये टॉपिक, आज का ये सेशन बहुत ही शानदार जबरदस्त लगा होगा। ये आपके लिए कुछ होमवर्क छोड़कर जा रहा हूं। ये होमवर्क में आप सारे सवालों को जरूर से जरूर कमेंट सेक्शन में प्यार दीजिएगा, भर भर के सभी क्वेश्चंस का आंसर मैं आपसे उम्मीद करता हूं। बहुत अच्छे क्वेश्चंस डाले हैं मैंने, और अगर इन सभी कॉन्सेप्ट्स को आप रेगुलरली चाहते हैं तो प्लीज लाइक करिएगा सेशन को, शेयर करिएगा। ये जबरदस्त कंटेंट आपके सामने लेकर आया हूं और रोज ये प्यार दे पाऊं आपको, रोज इतना कॉन्फिडेंस ला पाऊं, बहुत मेहनत लगती है बेटा। जरूर लाइक करिएगा सेशन को, और ज्यादा से ज्यादा अगर कोई बच्चा शेयर करना चाहता है तो इस टेलीग्राम पर चैनल पर जुड़ जाए और आपको पीडीएफ्स एंड ऑल जो लाइव क्लासेस रोज 9 बजे वोकैबुलरी की और ग्रामर की होती है, इसमें अपडेट्स और जो एमसीक्यू आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ मैं प्रोवाइड करता हूं। उम्मीद करता हूं ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत।